Hello my dear students, very good morning. I hope आप लोगों की तैयारी बहुत अच्छे से चल रही होगी। vocabulary का सेगमेंट के अंतर्गत ये मेरी पांचवी वीडियो है, जिसके अंतर्गत ग्राफिक्स से रिलेटेड जो vocabulary एग्जाम के पॉइंट व्यू से इम्पोर्टेंट है वो मैं इस वीडियो में लेकर आई हूँ। और ये vocabulary ना कि किसी भी गवर्नमेंट जॉब के लिए बल्कि सिक्स से ट्वेल्थ की क्लासेस के लिए भी बहुत इंपॉर्टेंट है। vocab किसी भी सेगमेंट का, किसी भी एग्जाम का, किसी भी लैंग्वेज का बहुत इंपॉर्टेंट पार्ट होता है। आइए देखते हैं Graphies के रिलेटेड आज इस वीडियो में क्या-क्या वर्ड आपके, उम, याद होने जा रहे हैं। My dear friends, अगर आप dishank classes पर फर्स्ट टाइम आए हैं तो आप इस चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा ताकि आपको नोटिफिकेशन मिलती रहे। Graphies के बारे में बात करते हैं। Graphies जो वर्ड है, एक वर्ड है graphy, G R A P H Y. Graphy का मतलब होता है रिलेटिंग टू स्टडी, किसी भी चीज़ का अध्ययन करना या रिलेटेड टू राइटिंग बुक्स, कोई बुक को लिखना, किसी भी टॉपिक पर लिख, लेकर जब हम उस, उसका पूरा अध्ययन करके लिखाई करते हैं तब हम उसको Graphies बोलते हैं। तो Graphies बहुत टाइप की है। और my dear students, ये vocab यहाँ से एग्ज़ाम में कई बार पूछी जा चुकी है। ये पांच ही वीडियो जैसे मैं बता चुकी हूँ, लेकिन आपको हंड्रेड परसेंट अगर पांच क्वेश्चन vocab के आते हैं तो आपको मेरी vocab दी हुई में से दो से तीन क्वेश्चन हंड्रेड परसेंट यहाँ से मिलने वाले हैं। मैं डिस्क्रिप्शन लिंक में लिंक दे दूँगी, बाकी और वीडियो भी आप सुनना ना भूलें। फर्स्ट जो वर्ड आता है वो autobiography है। ये स्टार्टिंग में बिल्कुल सिंपल वर्ड्स मैंने लिए हैं जिससे आपको पता चल जाए कि हाँ ग्राफी वर्ड क्यों जोड़ा है, ताकि याद करने में आसानी रहती है। अब बात करते हैं ऑटो। ऑटो का क्या मतलब होता है? अपने आप से। बायोग्राफी वर्ड आ गया, ग्राफी यानी अध्ययन या लिखना, अपने बारे में लिखना। तो story of a person's life written by himself, ऐसी स्टोरी जो खुद के द्वारा लिखी जाती है वो autobiography होगी। तो ये वर्ड तो वैसे भी आप लोगों को याद ही होगा, लेकिन ये ऑटो जहाँ पे वर्ड आ गया वो अपने आप से होता है, और ग्राफी का मतलब क्या होता है? लिखना या स्टडी होता है। सेकंड वर्ड है बायोग्राफी। बायोग्राफी, बायोग्राफी वही तो ग्राफी में लिखना होता है, बायो मैंने क्या होता है किसी व्यक्ति के बारे में लिखना, तो story of person's life written by someone else, जब किसी और के बारे में। समझिए, अगर मैं अपने क-, जीवन की कहानी लिखती हूँ खुद से तो वो autobiography, अगर मेरी कहानी को आप लिखते हैं तो बायोग्राफी कहलाएगी। तो इसमें भी आपको ये वर्ड तो आपके नेचुरली सभी को याद होते हैं। अब हम बात करते हैं कैलीग्राफी। कैलीग्राफी क्या होता है? एक एलिगेंट हैंड राइटिंग, सुंदर हैंड राइटिंग को हम कैलीग्राफी कहते हैं। कुछ बच्चे जो होते हैं ना, जो कर्सिव राइटिंग है उससे जोड़ते हैं कैलीग्राफी को। Cursive writing is different thing and calligraphy is a different thing. मैंने आपके सामने यहाँ एक एग्जाम्पल भी दिया है। ये जो सुंदर सुंदर तरीके से जो लिख, लिखा जाता है, हर आपने देखा ना, कोई कुछ इंसान बहुत सुंदर तरीके से ऐसे घुमावदार करके साइन करते हैं, वो कैलीग्राफी के अंदर ही, ही आता है, जिसे हम कहते हैं एलिगेंट सुंदर हैंड राइटिंग। तो कैलीग्राफी हो गई, तो समझ में आ गया। ग्राफी जहाँ वर्ड सुना है, स्टडी या लिखने को कहते हैं हम, जहाँ हम इसके बारे में स्टडी करते हैं या उसके बारे में बुक लिखी जाती है।
अब बात करते हैं क्रोनोग्राफी। क्रोनोग्राफी क्या होता है? देखिए यहाँ पर भी graphy अध्ययन हो गया। और क्रोनो क्या होता है? एक वर्ड होता है क्रोनोलॉजिकल। आपने, आपके पास भी क्वेश्चन आते हैं ना कि आप कुछ क्वेश्चन होते हैं जीएस में कि इन्हें क्रोनोलॉजी, क्रोनोलॉजिकल ऑर्डर में आप सेट कीजिए। सेम वही वर्ड है, क्रोनो होता है एक हिस्ट्री से रिलेटेड होता है, टाइम से रिलेटेड होता है। तो a record of past time history, तो a record of past time history को हम क्या कहते हैं? क्रोनोग्राफी। फिफ्थ नंबर है आपका demography. demography क्या होता है? Study of births, deaths, disease etcetera to show the condition of a community. किसी भी समुदाय की उसके जन्म, मृत्यु, उसकी बीमारी आदि की कंडीशन को दिखाने के लिए हम demography कहते हैं। दूसरे रूप में हम इस तरह से भी एग्जाम में क्वेश्चन आता है, the statistical study of human population, कि जो सांख्यिकी अध्ययन होता है ह्यूमन पॉपुलेशन का, उसको हम demography कहते हैं। एक तरह से कह सकते कह सकते हैं जनसांख्यिकी का जो हम अध्ययन करते हैं वो आपको कहलाता है demography. अब बात करते हैं six number epistolography. Epistolography the art of letter writing. जो बच्चे लिटरेचर का अध्ययन करते हैं उनको पता होगा जो एपिस्टल वर्ड है, ये एपिस्टल जो वर्ड है फ्रेंच वर्ड है जिसका मीनिंग होता है लेटर, तो वहीं से वर्ड आया है। तो the art of letter writing, तो वहीं से वर्ड ये याद हो जाएगा। नए बच्चे इसको ऐसे याद कर सकते हैं, एपिस्टोलोग्राफी, तो ग्राफी तो याद है, ये वर्ड आपको याद ही करना पड़ेगा, ये लेटर से रिलेटेड होता है। जियोग्राफी, ये वर्ड तो सभी को पता ही होगा, लेकिन ऑप्शन में कैसा आएगा कि science of the earth surface, physical features, divisions, climate, products, population etcetera. यानी जो किसी भी पृथ्वी की जो सरफेस है, उसका फिजिकल जो फीचर्स है, उसका डिवीजन किया गया है, क्लाइमेट है, उन सब की जो साइंस कहलाती है वो जियोग्राफी कहलाती है। Homography, method of spelling a word which is like another but with the different. Spelling का एक ऐसा मेथड जो दिखने में एक जैसा होता है लेकिन बिल्कुल अलग होता है। तो ये बहुत इंपॉर्टेंट है एग्जाम में, इससे रिलेटेड बहुत सारे क्वेश्चन आते हैं। और ये जो बच्चे जो बड़े कंफ्यूज होते हैं ना, वो जो पैराग्राफ में क्वेश्चन आते हैं, जैसे एक वर्ड होता है बैंक, तो बैंक एक, इस बैंक का मीनिंग होता है कि जैसे आप बैंक में पैसा क्रेडिट करने जाते हैं, सबमिट करने जाते हैं, और इस, इस सेम स्पेलिंग है, उसका मतलब होता है कि बैंक ऑफ रिवर, यानी किनारा, नदी का किनारा। तो इस तरह के जो वर्ड आते हैं वो होमोग्राफी कहलाते हैं। ये वर्ड बड़े कंफ्यूजिंग होते हैं, ये आपको जाना जरूरी है। एक ही वर्ड होता है लेकिन वो नाउन के प्लेस पर अगर आ जाता है तो उसका मीनिंग कुछ और होता है, वर्ब के प्लेस पे आ जाता है तो कुछ और हो जाता है। जैसे मैं आपको एग्जाम्पल देती हूँ कि आई काओ यू, तो आप लोगों ने काओ का मीनिंग सभी जानते हैं, काओ का मतलब गाय होता है। लेकिन जब मैंने ये सेंटेंस पूछा तो मतलब ये एक आज ही एसएससी के एग्ज़ाम में क्वेश्चन आया हुआ था, तो बच्चे नहीं कर पाए तो बोला कि मैम ये तो क्वेश्चन गलत दिया हुआ है। तो मैंने कहा अब ये क्या मैं गाय आप, ऐसा नहीं है। आप देखिए ये सब्जेक्ट है, ये वर्ब है और ये ऑब्जेक्ट है, ये प्रेजेंट इंडेफिनिट का टेंस है। तो काउ को यहाँ वर्ब के रूप में यूज़ किया गया है और काउ का मीनिंग वर्ब के रूप में क्या होता है, डराना।
आप जो डराना होता है, इसका मतलब है कि मैं आपको डराता हूँ। अगर मैं इसको सेकंड फॉर्म कर दूँ cowed C O W E D तो आई काउड यू मैंने आपको डराया। तो इस तरह से एक ही वर्ड आपको कई तरह से यूज़ कर सकते हैं। इसी तरह से एक और वर्ड होता है डेजर्ट, जिसका मतलब होता है रेगिस्तान। लेकिन अगर उसे वर्ब के रूप में हम यूज़ करेंगे तो उसका मतलब हो जाता है त्यागा, त्यागना। जैसे बात करें कि Sahara is the biggest desert of world, तो यहाँ पर क्या हो गया कि सहारा संसार का बहुत बड़ा, सबसे बड़ा डेजर्ट है। अगर मैं यहाँ पर एक सेंटेंस लिखूँ कि he deserted his wife, he deserted his wife, यानी मैंने डेजर्टेड को क्या है वर्ब के रूप में लिया, तो उसने यहाँ पर डेजर्ट का मतलब क्या हो गया, अपनी वाइफ को छोड़ दिया, गिव अप, गिव कर दिया, छोड़ दिया। तो एक तरह से एक ही वर्ड आप नाउन, वर्ब, एडजेक्टिव के रूप में उसका मीनिंग चेंज हो जाते हैं। ये भी आपको एग्ज़ाम अगर आपको क्लियर करना है, स्टडी करना है, अगर आप चाहेंगे तो इस तरह के बहुत सारे वर्ड्स मेरे पास हैं, मैं आपको उन्हें हर सेंटेंस में यूज़ करके दिखा सकती हूँ, जिससे आपका एक स्टडी बन जाए कि हाँ आपको इस तरह से पढ़ना है। अब बात करते हैं हम नाइन्थ नंबर की, लिथोग्राफी। लिथोग्राफी एक तरह से आपने देखा होगा ना, जब किसी का मकान बनता है तो उसके बाहर एक पत्थर सा लगा हुआ होता है, उस पर नाम वगैरह लिखा होता है, सबका अलग अलग स्टाइल होता है, तो वही होती है लिथोग्राफी। देख लीजिए, process of printing from parts of a flat stone और शीट ऑफ जिंक और aluminium that are prepare to receive a greasy ink. तो एक प्रोसेस होता है प्रिंटिंग करना, या तो वो स्टोन होगा या शीट ऑफ जिंक की होगी, एल्यूमिनियम की होगी, जो उस पर लिखने का जो तरीका होता है उसको हम लिथोग्राफी कहते हैं। अब बात करते हैं माइक्रोकोस्मोग्राफी। अगर आपने मेरी वीडियो सुना हो तो माइक्रो मैक्रो कई बार आ चुका है। तो माइक्रो होता है छोटा मिनी साइज, मैक्रो होता है बड़ा साइज। तो जो इसमें क्या है, a description of man as microcosm, एक ऐसा डिस्क्रिप्शन आदमी का जिसको बहुत ही मिनीचर, बहुत सूक्ष्म रूप में दिखाया जाता है, उसको माइक्रो, माइक्रोकोस्मोग्राफी बोलते हैं। अब बात करते हैं ऑर्थोग्राफी। ऑर्थोग्राफी होता है writing with correct penmanship and spelling. ऐसी राइटिंग जो जिसकी लेखन शैली बिल्कुल सही हो, पेनमैनशिप का मतलब होता है लेखन शैली, उसका लिखने का स्टाइल क्या है, और स्पेलिंग। तो ऐसी करेक्ट लेखन शैली और स्पेलिंग के साथ में वो अध्ययन करना या उसको लिखना, उसको बुक को लिखना, उसे कहते हैं ऑर्थोग्राफी। अब ट्वेल्थ नंबर है पोलीग्राफी। अब ये देखिए पोली जो वर्ड है ना, ये भी रूट वर्ड है, जहाँ भी ये वर्ड जुड़ेगा तो वहाँ उसका मतलब होगा एक से अधिक। ग्राफी लिखना, पोलीग्राफी मतलब literary productiveness, writing a variety of subjects, यानी सब्जेक्ट्स में लिखने की बहुत सारी वैरायटी होना, अलग अलग से प्रोडक्टिवनेस बहुत अलग तरह से दिखाना। तो ये ध्यान रखो, पोलीग्राफी लिखने के लिए पोली मानी ज़्यादा होता है, तो इस तरह से ये वर्ड आप याद कर सकते हो। थर्टीन नंबर है seismography, the study of earthquakes. ये तो वर्ड सभी को पता है, जिस तरह से autobiography, बायोग्राफी और सिस्मोग्राफी। सिस्मोग्राफी के अंतर्गत हम जो अर्थक्वेक्स होते हैं, भूकंप होते हैं, उनका अध्ययन कर किया जाता है। जब भी तो हमारे जो वैज्ञानिक बता देते हैं कि भाई हाँ भूकंप आने वाला है इस तरह से। My dear students, आप dishank classes को प्लीज़ लाइक करना ना भूलें। आप भूल जाते हो, अभी लाइक करो। वीडियो बनाने में बड़ी मेहनत करनी पड़ती है, कम से कम एक लाइक तो कर ही दे दो आप। अगर आपको कोई प्रॉब्लम लगे कि हाँ आपको वीडियो अच्छी नहीं लग रही है, आपको कोई कमी लग रही है, तो आप कमेंट करके बताइए, जिससे जो है आपको और बेस्ट क्वालिटी दी जा सके। अब बात करते हैं फोटोग्राफी। फोटोग्राफी क्या है? Art of process of talking sorry taking photographs. ये भी सभी को पता है कि फोटोग्राफ्स को लेने का जो आर्ट होता है, जो तरीका होता है, प्रोसेस होता है, उसको हम फोटोग्राफी बोलते हैं। टोपोग्राफी, डिस्क्रिप्शन ऑफ फीचर्स, जैसे कि रिवर्स, वैली, वैली घाट या रोड्स या प्लेस या डिस्ट्रिक्ट, किसी भी चीज़ का जो डिस्क्रिप्शन किया जाता है, उसके फीचर्स बताए जाते हैं, वो टोपोग्राफी कहलाती है। अब बात करते हैं हम telegraphy, the technique of sending message by electrical signals. जो टेलीग्राफी होता है, जो टेक्निक होती है अपने मैसेज को भेजने का इलेक्ट्रिकल माध्यम से, वो टेलीग्राफी कहलाते हैं। My dear students, अगर आप टी जी टी या पी जी टी की तैयारी कर रहे हैं तो मैं एक वीडियो बनाने जा रही हूँ कि 2013 तक जो एग्ज़ाम हुआ है उसमें ग्रामर का एक तरीका था पूछने जाने का, बड़ा ईजी तरीका था। लेकिन 2016 और 21 में आप सभी से आपने कहते सुना होगा कि पेपर बड़ा टफ आ रहा है। पेपर टफ नहीं आ रहा, उसका एक पैटर्न उन्होंने बना दिया है अलग तरीके से। मैं उसके ऊपर एक वीडियो बनाने जा रही हूँ, आप उस वीडियो को देखना ना भूलें कि हम ग्रामर को किस तरीके से पढ़े और किस तरीके से हम जो है एग्जाम में क्वेश्चन लाए। आता आपसे है, बस उसका तरीका उन्होंने चेंज किया, उस तरीके को हमें फॉलो करना है। अब बात करते हैं 17 number videography, the recording of sound and vision. ये भी सभी जानते हैं, जो रिकॉर्डिंग होती है साउंड के विजन की, जैसे हम टेलीविजन प्रोग्राम वगैरह देखते हैं या यूट्यूब पर वीडियो देखते हैं, वो वीडियोग्राफी कहलाती है। Xeroxography, a scientific method of photostating, photostat करने का जो तरीका होता है साइंटिफिक, वो क्या कहलाता है? जीरोग्राफी, जीरोक्सोग्राफी कहलाता है। My dear students, कई सारे वर्ड तो ऐसे हैं जो इससे पहले जो मैं 4 वीडियो डाल चुकी हूँ ना, Phobia Mania वाली जो वीडियो है उसमें से आए हैं। कुछ वर्ड्स आप जानते भी अच्छे से इसमें हैं और कुछ आपको नए वर्ड मिले होंगे। अगर Graphy से रिलेटेड आपको नए वर्ड मिलते हैं, आप अपने प्लीज़ अपने एक नोट्स बनाते चलो, जिससे एग्जाम में क्वेश्चन आप कोई छोड़कर ना चले vocabulary से रिलेटेड। आपको कोई अगर इसमें डाउट है आप मुझे कमेंट बॉक्स में कमेंट कर सकते हैं। बाय।